जी?
पॉइंटर्स के कंसेप्ट भी ऐड पॉइंटर्स नहीं होगा ना?
नहीं नहीं नहीं। बेसिकली क्या है कि जैसे आपने कहा ना ऊप्स कंसेप्ट्स, तो उन्होंने सी प्लस प्लस तो माना, लेकिन उसमें सी प्लस प्लस का कोई भी कुछ लिखा हुआ नहीं है, तो उसका पूरा कंसेप्चुअल पार्ट आ गया, ठीक है ना। आपने उसमें पूरा कंसेप्चुअल पार्ट जो है, मल्टीपल इनहेरिटेंस जैसे जावा में नहीं होता, सी प्लस प्लस में होता है। तो फिर हम वर्चुअली इनहेरिट करते हैं, तो कैसे वर्चुअली इनहेरिट होता है, उस वर्चुअल कीवर्ड को कहाँ कहाँ काम में ले सकते हैं, जस्ट फॉर एग्जांपल, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। एक्सेप्शन हैंडलिंग की अगर आप बात कर रहे हैं तो सी प्लस प्लस का एक्सेप्शन हैंडलिंग और जावा का एक्सेप्शन हैंडलिंग में बहुत डिफरेंस है, लेकिन एक्सेप्शंस एक्चुअली क्या है जो सी प्लस प्लस के कंटेक्स्ट में है, वहाँ पर आपकी पहले से बनी हुई क्लासेज नहीं है, वहाँ पर एक स्ट्रक्चर है, you yourself have to define the classes. वो सारी चीज़ें आपको कंसेप्चुअली पता होनी चाहिए। <clears throat> हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि उसका पूरा सिंटैक्स आपको डिटेल में आए। <clears throat> हाँ, जैसे इनहेरिटेंस जब करते हैं तो पब्लिक इनहेरिटेंस, प्राइवेट इनहेरिटेंस हमें पता होता है, जनरली होना चाहिए, है ना। तो वो चीज़ें अपन, वो सारे अपन नोट डाउन कर लेंगे, जिससे कि कहीं कोई घपला नहीं हो। चलें स्टार्ट। लास्ट क्लास में जब हम पढ़ रहे थे, जब जावा हमने स्टार्ट की थी, हम बात कर रहे थे कि चार तरीके की एप्लीकेशंस है जो कि जावा के अंदर बनाई जा सकती हैं। सबसे पहले हमने कहा था डेस्कटॉप एप्लीकेशंस हैं, डेस्कटॉप एप्लीकेशंस हैं। डेस्कटॉप एप्लीकेशंस हमने कहा वो एप्लीकेशंस हैं जो कि एक सिंगल पीसी के ऊपर काम करती है, जिसका नेटवर्क से, इंटरनेट से या सर्वर से कोई रिलेशन नहीं होता। एग्जाम्पल हमने लिया था नोटपैड, एग्जाम्पल हमने लिया था विनएम्प, विनजिप, एम एस वर्ड, जिनका सर्वर से कोई रिलेशन नहीं है, कोई इंटरनेट की आवश्यकता नहीं है, उनको हम कहते हैं डेस्कटॉप एप्लीकेशंस। हमने कहा था जावा के अंदर बहुत अच्छी डेस्कटॉप एप्लीकेशंस आप बना सकते हैं, लेकिन बनाई नहीं जाती क्योंकि जावा कंपेटिवली स्लो है, या हम कहें जावा को बेसिकली डेस्कटॉप एप्लीकेशंस के लिए बनाया ही नहीं गया था। ठीक है, दूसरी टाइप की एप्लीकेशन जो लास्ट क्लास के अंदर हम बात कर रहे थे, हमने कहा वेब एप्लीकेशंस। हमने कहा जी वेब एप्लीकेशन से हमारा मतलब है वो तमाम एप्लीकेशन जो कि सर्वर साइड पर रन होती है। हमने कहा जावा को बहुत ज़्यादा काम में लेते हैं अपन वेब एप्लीकेशंस के लिए।
वेब एप्लीकेशंस के लिए बहुत ज़्यादा जावा को काम में लिया जाता है। हालांकि जावा को इनिशियली वेब कंसेप्ट्स के लिए नहीं बनाया था, वेब एप्लीकेशंस के लिए नहीं बनाया था, लेकिन अब जावा को बहुत ज़्यादा काम में लिया जाता है वेब एप्लीकेशंस के लिए। तीसरा कंसेप्ट हमने जो डिस्कस किया था, हमने कहा था तीसरी टाइप की जो एप्लीकेशंस हैं <clears throat> distributed, distributed applications, distributed applications. हमने कहा था भाई डिस्ट्रीब्यूटेड एप्लीकेशन से मतलब है वो एप्लीकेशन जो कि, वो एप्लीकेशन जो कि एक से ज़्यादा मशीन्स के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, ठीक है। हमने कहा वेब एप्लीकेशंस के अंदर जब हम काम कर रहे हैं तो जावा के जो टूल्स हमारे पास हैं, हमने कहा सब जेएसपी है, सर्वलेट्स है और जेडीबीसी के बिना काम नहीं कर सकते, इसलिए जेडीबीसी भी है। हम उस कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं जो कि हमारे सिलेबस में है, ठीक है ना। हमारे सिलेबस के अंदर जेडीबीसी नहीं है, लेकिन जेडीबीसी आपको पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि जैसे ही आप वेब एप्लीकेशन की बात कर रहे हैं और आप सिंपल बात कर रहे हैं तो जेडीबीसी उसका एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो जाता है, उसके बिना किसी वेब एप्लीकेशन की आप बात नहीं कर सकते, राइट। डिस्ट्रीब्यूटेड एप्लीकेशंस के लिए हमने कहा जो कोर टेक्नोलॉजी है that is RMI, इसके ऊपर बहुत सारी टेक्नोलॉजीज बीच बीच में आती गई है ना। जैसे अगर आप ईजेबी की बात करें उसका भी बेस आरएमआई है, जिनी एक टेक्नोलॉजी आई थी उसका भी बेस आरएमआई है, तो उन सब का बेस आपका आरएमआई है, मतलब लोअर लेवल पर जाकर वो आरएमआई को काम में लेते हैं। लास्ट कंसेप्ट जो हम डिस्कस कर रहे थे, हमने कहा था जी एपलेट। एपलेट हमने कहा, एपलेट्स हमने कहा ऐसे प्रोग्राम्स जो कि एचटीएमएल पेज के साथ में, एचटीएमएल पेज के साथ में सर्वर से क्लाइंट पर आ जाते हैं और क्लाइंट पर एग्जीक्यूट होते हैं। यहीं पर अपन ने शायद कल रोका था। अगर हम एपलेट्स की बात करते हैं, एपलेट हमने कहा भाई सर्वर से आने वाले प्रोग्राम हैं जो कि आपके कंप्यूटर पर रन हो रहे हैं, तो, तो बड़ा रिस्की हो गया। हमारे कोई प्रोग्राम सर्वर पर आया, सर्वर से आया, पता चला मेरे पीसी को फॉर्मेट कर गया, पता चला मेरे इंपॉर्टेंट डेटा को निकाल के ले गया, कहीं एक ऐसी एप्लीकेशन डाल दी कि मेरे सारे वायरसेज को, सारे पासवर्ड्स को जो मैं एंटर कर रहा हूँ उसको रीड करता जा रहा है, आगे भेजता जा रहा है। जावा एपलेट्स इन सबसे फ्री था। जावा एपलेट्स में कोई भी आपके मशीन को, सर्वर से प्रोग्राम आया है, आपके यहाँ रन हो रहा है, लेकिन इस अपनी जो मेमोरी एरिया है इसके अलावा किसी को एक्सेस कर ही नहीं सकता। इसलिए जावा एपलेट्स बहुत ज़्यादा पॉपुलर थी। धीरे धीरे टाइम के साथ में एपलेट्स का यूज कम हो गया, बहुत सारी दूसरी टेक्नोलॉजीज आने लग गई। जेडीके 9 से इसको फेस आउट किया जाने लगा।
JDK 9 से। मैं अगले उस पर लिख देता हूँ। Applets started phase out from JDK 9। Phase out का मतलब इसको बाहर निकाला जाने लगा कि भैया इसको आप काम खत्म करो, ठीक है। डेप्रिकेट कर दिया गया, इसको डेप्रिकेट कर दिया गया। डेप्रिकेटेड एपीआईज वो होती हैं जिनके लिए कहा जाता है भाई अब अच्छी एपीआईज अवेलेबल हैं, इसलिए अब हमें इनकी आवश्यकता नहीं है, या better to use next API, next level of APIs, ठीक है। जेडीके 11 पर यह फेस आउट कंप्लीट हो गया। JDK 11 phase out completed, phase out completed and online support stopped. Online support को रोक दिया गया जेडीके 11 से, ठीक है सर। जेडीके 17 में complete Java APIs, sorry applet APIs, applet was declared deprecated and removed. Deprecated declare कर दिया गया और इसको रिमूव कर दिया गया, ठीक है साहब। शुरू से ही ऐसा महसूस होने लगा से कुछ सालों के पहले कि भाई एपलेट थोड़ा सा लोड लेता है, तो हमें कोई सॉफ्ट एप्लीकेशन चाहिए। तो एक और टूल स्टार्ट किया गया as alternate, as alternate Java web start was introduced and that was removed, removed from JDK 11. That was removed from JDK 11.
ठीक है। From JDK 9, from JDK 9, JLink, JLink was a feature was added to create complete, to create complete runtime image with all required elements with JRE। इसमें कुछ टर्म ऐसी हो सकती हैं जो कि आपने अभी नहीं पढ़ी है, उनको अपन अभी जैसे JRE क्या है, JDK क्या है, तो अपन बात करेंगे। क्योंकि एप्लेट का पॉइंट आ गया था इसलिए हमने एप्लेट की बात स्टार्ट कर दी। ठीक है। From JDK 16, JDK 16 J packages were added. J packages, J package was added which creates installable Java application. Installable Java application. ये सारी बातें जो हमने लिखी है, all these things are related to your applet. जी,
जावा के लिए सबसे सूटेबल एपीआई कौन सा होता है इसके अंदर?
जावा इटसेल्फ, आप एपीआई की बात कर रहे हैं या आप, अ, विजुअल इंटरफेस की बात कर रहे हैं?
कोई भी इंटरफेस जिसमें अपन जावा को एक्सेस
देखिए, आप इक्लिप्स काम में ले सकते हैं, नेटबीन्स काम में ले सकते हैं, जे क्रिएटर काम में ले सकते हैं। फिर भी एज ए लर्नर आपने पहले पढ़ा है जावा को थोड़ा बहुत, मतलब पढ़ने कॉलेज वाला पढ़ा है या उसके बाद कॉलेज वाला ही पढ़ा है ना?
पढ़ा हाँ
अभी तो आपका मोटो केवल और केवल programmer एग्जाम है, अगर वो है तो बेटर टू यूज नोटपैड।
ये इंटेलिजेंट एक्लिप्स वगैरह ये तो आईडीई है ना।
आईडीई है, विजुअल इंटरफेस जो वो कह रहे हैं, लेकिन अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं then better not to use these interfaces IDEs, क्योंकि ये काफ़ी सारा काम खुद कर देती है, आपको दिमाग नहीं चलाने देगी।
हाँ।
अगर अपन कोई कंपनी के लिए कोई कहें तो सबसे बेस्ट कौन सा रहेगा?
देखिए बेस्ट तो कंपनी जिस पे काम करती है, लेकिन फिर भी इक्लिप्स इज ओके. इक्लिप्स काम में लीजिए। इक्लिप्स के अलग अलग वर्जन्स आते हैं, तो अलग अलग एडिशंस उसके हैं, इक्लिप्स आप काम में ले सकते हैं। ज़्यादातर जो कंपनीज है वो इक्लिप्स काम में लेती है। ठीक है, हटा दें इसको
सर सर इस टॉपिक से क्या क्वेश्चन बन सकता है मतलब?
जी।
इस टॉपिक से क्या क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में?
ये तो केवल एक इंट्रोडक्शन पार्ट है, फिर भी आपके छोटे मोटी चीज़ें जैसे जेलिंग कब इंट्रोड्यूस हुआ, क्योंकि these are related to applets, these all are related to applets. Applets आपके सिलेबस में है, लेकिन अगर आप आज की तारीख में एपलेट देखेंगे तो आपके यहाँ कोई डिटेल नहीं है एपलेट की। लेटेस्ट बुक्स के अंदर आपको एपलेट नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि इसको हटा दिया गया था। ठीक है, एनी डाउट? कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप विजुअल स्टूडियो यूज में करते हैं प्रत्यक्ष जी, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आ, अगर आप केवल प्रोग्रामिंग programmer के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात कर रहे हैं तो नोटपैड इज़ द बेस्ट. मेरा जो व्यक्तिगत सजेशन रहता है वो ये रहता है कि आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जितना आप डाउन टू अर्थ जाके काम कर सकते हैं उतना आप सीख पाएंगे। आपको पता चल पाएगी एरर कहाँ हुई, सेमी कॉलन लगाना है, है ना, ब्रेसेस लगाना है, वो अपने आप लगा के दे देगा। आपने जैसे ही मेथड का नाम लिखा, आपने एक लगाया वो दूसरा लगा देगा, गलती नहीं होगी। जब तक गलती नहीं होगी तब तक पता नहीं चलेगा। ठीक है, इसके अलावा जावा के तीन एडिशंस हैं जिनकी कि अपन बात करते हैं। थ्री एडिशंस, जेडीके या जिसे अपन कहते हैं जावा एसई या जिसे आप कहते हैं core Java, J two E E Java two enterprise edition and J two M E Java two micro edition. Core Java के अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें आती है जो कि आपको एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए चाहिए। कंट्रोल स्टेटमेंट्स, लूप्स, है ना, या एरे, वो तमाम चीज़ें जो कि आपके पास एक लैंग्वेज के लिए चाहिए, वो सब आपका कोर जावा का पार्ट है। सपोज आप कहें एक लार्ज एंटरप्राइज, एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, रिलायंस जैसी ऑर्गेनाइजेशन, बहुत सारे बिजनेसेज हैं, अलग-अलग जगह पर ऑफिसेज हैं, उनको कंप्यूटराइज करना है। Then you need some solution like J two E, Java two enterprise edition, Java two enterprise edition, ठीक है, जावा टू एंटरप्राइज एडिशन। एक और आपके पास होता है J two M E, Java two micro edition. This is not mobile, अलग-अलग जगह पर इसको मोबाइल लिखा जाता है। This is Java two micro edition, micro edition, Java two micro edition devices के लिए जो प्रोग्रामिंग आप करते हैं, डिवाइसेज के लिए जो प्रोग्रामिंग आप करते हैं, मोबाइल ऐप्स जो आप बनाते हैं, अब नहीं बनती क्योंकि आजकल हमारे पास एंड्रॉयड जैसी चीज़ आ गई। तो एंड्रॉयड काफ़ी पावरफुल है, एंड्रॉयड के अंदर बहुत अच्छे हैंडसम फीचर्स हैं, जिसकी वजह से कि जे टू एम ई वगैरह की एप्लीकेशंस बनना बंद हो गया। आप सोचिए नोकिया का जो फ़ोन पहले आप काम में लेते थे उसकी एप्लीकेशन, या ऐसे फ़ोन की एप्लीकेशन अगर आपको बनानी है तो वहाँ पर J two M E was one of the option. जब रिलायंस ने अपना पहला हैंडसेट निकाला था तो अगर आपको ध्यान हो, धीरूभाई अंबानी का एक स्लोगन था, कर लो दुनिया मुट्ठी में, तो उस वक्त जो हैंडसेट उन्होंने निकाला था उस हैंडसेट पे नीचे स्टार लगाया था, फर्स्ट जावा इनेबल्ड हैंडसेट, मतलब कि वहाँ पर जे टू एम ई की एप्लीकेशंस काम आती थी। उस ज़माने में वो फ़ोन पच्चीस हज़ार रुपये के लगभग का उन्होंने दिया था।
आपने लिया था?
नहीं भैया, मैं रिलायंस की कोई प्रोडक्ट नहीं खरीदता,
क्यों सर?
मुझे कुछ विशेष प्रेम है, ठीक है।
जियो फाइबर तो नहीं लगा कहीं पर?
नहीं सर,
लेते ही नहीं है वो।
रिलायंस की सिम भी नहीं ली मैंने जब वो फ्री में आ रही थी तब भी। मुझे पता था फ्री में कोई कभी कुछ नहीं देता, फ्री में दे रहा है मतलब कि ये कहीं ना कहीं गड़बड़ करेगा।
आदम। अब सर जियो सिनेमा पे एक आता है आईपीएल, पहले फ्री था, हर चीज़ फ्री थी, अब पे दस दिन पहले से ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का रिचार्ज कराओ और हर चीज़ स्ट्रीम करो। अब उस ट्वेंटी नाइन को वन हंड्रेड नाइन कर देंगे कब का पता ही नहीं चलेगा। बिजनेस
तो ये तो पब्लिक की कमजोरी है ना, वो तो अपना बिजनेस कर रहे हैं भाई, इसमें क्या बिजनेसमैन की गलती नहीं है, उनका अल्टीमेट मोटो क्या है, अपन ने कल सिस्टम एनालिसिस डिजाइन में बात की थी, उनका अल्टीमेट मोटो है प्रॉफिट गेनिंग।
तो आपके समझे बिजनेस वैसे ही होता है।
जो गलती कर रही है वो पब्लिक कर रही है।
सॉफ्टवेयर देने का बढ़िया एग्जांपल है सर।
हाँ हाँ, ये तो आपका वो तो क्या कि एक बिजनेस प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, बिजनेस कंपनी है, उनको तो ये करना है। आपको अपना इंटेलिजेंस रखनी है कि भाई मुझे किस क्या प्रोडक्ट खरीदना है, क्या नहीं खरीदना है। एक बार मैंने क्या एक फ़ोन खरीद लिया था, वो मेरी एक बार शादी हुई थी नई नई, हाँ, उस वक्त मोबाइल काफ़ी महंगे थे, मतलब महंगे का मतलब उनकी आउटगोइंग वगैरह इनकमिंग काफ़ी कॉस्टली थी।
एक बार ही
तो उनका एक फ़ोन था जो कि मैं लेके आया था, तो मैंने घर ला के रख दिया। अब उसमें बिल आता था हर महीने, कोई बात नहीं। एक बार मुझे लगा यार इसको वापस कर देते हैं, क्योंकि वो फ़ोन धीरे धीरे एक और मोबाइल ले लिया था मैंने, यार बेकार में खर्चा आता है, इसको बंद कर देते हैं। तो मैं जब उसको बंद करने गया तो उसमें था भाई बिल्ड अमाउंट शायद दो हज़ार या कुछ था उस वक्त। मैंने कहा ठीक है, मैंने दे दिया दो हज़ार उस वक्त का जो बिल्ड अमाउंट था। मैंने कहा अब इसको डिस्कनेक्ट कर दो, तो कहता है अनबिल्ड अमाउंट और है। मैंने कहा यार अभी अभी आपने बिल जनरेट किया है, अब अनबिल्ड कौन सा अमाउंट हो गया? तो उनसे थोड़ी कहा सुनी हो गई, मैं उस फ़ोन को उठा के वापस ले आया। फिर मैंने मेरे एक दोस्त से बात की, उसने कहा भाई वो तो चाहते ही थे तू वापस ले जाए। मैंने अच्छा, फिर मैं वापस गया, मैंने कहा अब कितना है अनबिल्ड, तो उन्होंने अनबिल्ड अमाउंट बताया। मैंने कहा ये अनबिल्ड अमाउंट लो और इसको डिस्कनेक्ट कर दो। और उस दिन कसम खाली कभी नहीं लूँगा रिलायंस का प्रोडक्ट। <laughs> बहुत हिडन चार्जेज है, मतलब you never know कि कहाँ आपको डिच कर जाए, ये आपको समझना पड़ेगा, आपको आंखें खोल के रखनी पड़ेगी।
ये भी तो है सर, जीएसटी वाला बताते थोड़ी ना है।
हाँ,
वहीं पर लगवाते हैं तो जीएसटी चार्ज बताते थोड़ी ना वो।
सब जगह सही है।
वो बहुत सारी चीज़ें मैं आ, इस पर बोलना नहीं चाहता।
तो वो कहते हैं ना कि प्रोडक्ट फ्री होता है तो आप खुद प्रोडक्ट होते हैं, वही वाली बात।
<laughs> एग्जैक्टली, जब प्रोडक्ट फ्री होता है तो आप खुद प्रोडक्ट होते हैं, ये वो अच्छी तरह जानते हैं। और जियो से उन्होंने बताया फ्री दे के सारा मार्केट कैप्चर कर लिया।
सर उन्होंने केवल आईपीएल फ्री किया, डेटा तो फ्री नहीं किया, डेटा तो बहुत सारा दिए मैच स्ट्रीम करने के लिए।
और मार्केट कैप भी कर लिया।
चलिए,
मेरे दोस्तों ने दस बारह सिम ले ली थी।
लोकल मेक इन इंडिया।
हाँ,
मेरे दोस्तों ने खुद ने दस बारह सिम ले ली एक जने ने।
और अब वो आ, सब बंद हो गई होंगी। तो तीन एडिशंस यहाँ पर हैं, तीन टर्म्स हैं जो कि जावा के अंदर हम बहुत ज़्यादा बात करते हैं। एक आपके पास है JDK, JRE, JVM. JDK Java development kit, Java development kit, JRE Java run time environment, Java run time environment, JVM Java virtual machine, जावा वर्चुअल मशीन।
कंपोनेंट्स हैं क्या सर?
जी,
कंपोनेंट्स हैं।
जावा में तीन टर्म्स अभी अपन बात कर रहे हैं, क्या मतलब है इनका वो अभी बात कर लेते हैं। थ्री टर्म्स। जब आपको अपने यहाँ पर जावा इंस्टॉल करनी है तो आप क्या इंस्टॉल करेंगे? जेडीके, जो कि अगर आप डाउनलोड करेंगे आज की तारीख में, अगर आप ओरेकल की साइट पे जाएंगे तो जे टू एस डी के के नाम से आपको मिलेगा, जे टू एस डी के जो भी वर्जन का नंबर है वगैरह वगैरह। तो जब हमें डाउनलोड करना है तो हमें जे टू एस डी के या जे डी के डाउनलोड करना है, Java two standard development kit, ठीक है, J two, J two S D K, J two S D K. अगर हम मान के चलें कि this is your J two S D K या J D K, Java development kit. अब जब आप प्रोग्राम रन करते हैं तो प्रोग्राम के अंदर क्या करना पड़ेगा, आपको कंपाइल करना पड़ेगा, रन करने से रिलेटेड चीज़ें होंगी, ठीक है ना। तो एक पार्ट तो है जो रन करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, फॉर रनिंग द एप्लीकेशंस, और आपके कुछ पार्ट्स हो सकते हैं जो कंपाइल वगैरह अलग-अलग काम करते हैं। जेडीके का एक पार्ट है जो रन करने के लिए रेस्पॉन्सिबल है, this is known as JRE. जब आप जावा इंस्टॉल करते हैं तो जेआरई अपने आप इंस्टॉल हो जाता है, आपको अलग से इंस्टॉल नहीं करना पड़ता, ठीक है। जब आप जावा इंस्टॉल करते हैं, जेडीके इंस्टॉल करते हैं, तो JRE as part of JDK अपने आप इंस्टॉल हो जाता है। लेकिन एक इश्यू है, सपोज आप जावा डेवलपर हैं, आपने अपने क्लाइंट के लिए एक प्रोग्राम बनाया जावा के अंदर। अब क्लाइंट को कंपाइल तो करना नहीं है, वो जेडीके क्यों डाउनलोड करे, वो केवल जेआरई डाउनलोड कर सकता है। आप मेरी बात समझ रहे हैं? अगर आपको प्रोग्राम कंपाइल नहीं करना और यूटिलिटी नहीं चाहिए, you just have to execute the Java program, you need only J-, JRE, Java Runtime Environment. You only need JRE, Java Runtime Environment. ठीक है सर। जेआरई क्या करता है, आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर एक वर्चुअल लेयर बना देता है। अगर आपका ओएस है, जैसे हम कहते हैं भाई ये हमारा ओएस है, आपने कहा जी हार्डवेयर है, हार्डवेयर के ऊपर मेरा क्या होता है, ओएस होता है, ओएस के ऊपर मेरा प्रोग्राम होता है। हमने कहा जी यहाँ पर प्रोग्राम आपका जो जावा प्रोग्राम है वो तो यहाँ पर होगा, लेकिन मेरे ऑपरेटिंग सिस्टम और जावा प्रोग्राम के बीच में हमने एक लेयर बना दी जिससे हम कह रहे हैं JVM, Java virtual machine, Java की झूठ मूठ की मशीन। वर्चुअल का मतलब झूठ मूठ की, आपको दिखेगी नहीं, आप जेवीएम इंस्टॉल नहीं कर सकते। इंस्टॉल करने के लिए या तो जेआरई है या जेडीके है। You cannot install JVM. JVM is just a concept. JVM is not installable utility. You will install either JDK or JRE. ठीक है, JVM is just a virtual layer which will be created on the top of operating system. So my application, my Java application has to interact with JVM and that JVM will interact with your operating system. Program को रन करने के लिए क्या चाहिए? मेमोरी चाहिए, प्रोसेसर चाहिए, फाइल सिस्टम चाहिए, दुनिया भर की चीजें चाहिए। तो हम किससे मांगते हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम से। But my program can not interact with the operating system. मेरा प्रोग्राम किससे बात करेगा सर? जेवीएम से बात करेगा। और जेवीएम किससे बात करेगा? ऑपरेटिंग सिस्टम से बात करेगा।
ये भी जेडीके के साथ इंस्टॉल हो जाता है।
हाँ जी जी, अगर आपने जेडीके इंस्टॉल किया तो तो सब कुछ जेडीके के अंदर ही है, जेआरई भी है, जेवीएम भी है।
ये भी।
अगर आपने जेआरई इंस्टॉल किया तो ये कंपाइल वगैरह की यूटिलिटी नहीं होगी, जेआरई तो जेवीएम इंस्टॉल करेगा ही करेगा। जावा के प्रोग्राम को रन करने पर हमें जितने रिसोर्सेज चाहिए वो रिसोर्सेज कौन देता है? जेवीएम देता है। जावा की झूठ मूठ की मशीन देती है। वास्तव में तो हमारा सारा काम कौन करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। जावा ने कहा जी ठीक है आप काम करते हो पर नाम तो हमारा रहेगा, हम झूठ मूठ के बीच में हैं, जिसे आप जेवीएम कह रहे हैं। Is this clear? चलें आगे, चलिए आगे अपन बढ़ने से पहले एक छोटा सा प्रोग्राम लेके चलते हैं, फिर हम जावा के जो फीचर्स हैं उनकी बात बाद में करेंगे। उस प्रोग्राम को ध्यान में रखते हुए दो तीन चीज़ें अपन समझेंगे, फिर जावा के प्रोग्राम की बात करेंगे, जावा के जो एडवांटेज है, जावा के जो मेन फीचर्स हैं उनकी बात करेंगे। एक जावा का सबसे छोटा प्रोग्राम,
हेलो वर्ल्ड
हाँ यही मान लीजिए, आप कहेंगे तो हेलो वर्ल्ड नहीं लिख के और कुछ लिख देंगे, आपका नाम लिख देंगे। हम्म।
हेलो वर्ल्ड ही था।
<laughs> The smallest program of any programming language. ठीक है साहब, किसी भी नाम से इसे सेव कर सकते हैं। ये दिमाग में ना रखें कि उसी नाम से सेव करेंगे जिस नाम से क्लास है। ये भी दिमाग में ना रखें कि उस नाम से सेव करेंगे जिस क्लास में मेन है। यहाँ पर अभी तक हम इसे किसी भी नाम से सेव कर सकते हैं। एक पर्टिकुलर कंडीशन है जिसकी हम आगे बात करेंगे। सपोज मैंने इसे सेव कर दिया ए डॉट जावा के अंदर, मैंने इसे सेव कर दिया ए डॉट जावा के अंदर। मान के चले ये प्रोग्राम मैंने लिखा है सिंपल नोटपैड के अंदर, सिंपल नोटपैड के अंदर मैंने ये प्रोग्राम लिखा है। ठीक बात है। आपने जावा को इंस्टॉल कर लिया, जावा का पाथ सेट कर दिया, दो ही काम उसमें करने होते हैं और कुछ नहीं करना होता है। इंस्टॉलेशन बहुत आसान है। आपने ई फाइल को डाउनलोड किया, डबल क्लिक किया, नेक्स्ट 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 जो भी आपका प्रोसेस होता है उस तरह से आप उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। नथिंग स्पेशल, बस आपको उसके बिन का पाथ सेट करना होता है एनवायरनमेंट वेरिएबल्स के अंदर। ठीक है, मान के चलें इस प्रोग्राम को आपने सेव किया सी ड्राइव टेस्ट के, सी ड्राइव के अंदर किसी टेस्ट फोल्डर के अंदर, राइट। हमने क्या किया सर, एक सिंपल नोटपैड के अंदर प्रोग्राम लिखा, सी ड्राइव के अंदर एक टेस्ट फोल्डर था, उस टेस्ट फोल्डर के अंदर मैंने इसे सेव कर लिया। ठीक है, मुझे क्या करना पड़ेगा, इसे कंपाइल करना पड़ेगा। कंपाइल करने के लिए जो यूटिलिटी मेरे पास है that is Java C my class, sorry Java C and file का नाम, फाइल का नाम क्या है, A dot Java, Java C A dot Java. मेरी ये जो फाइल है ये कंपाइल हो जाएगी। कंपाइल होने के बाद मुझे एक फाइल बनाकर देगा, उस फाइल का नाम होगा, ये नाम क्लास का जो नाम है my class, cases will be same dot class. यहाँ एम कैपिटल है तो फाइल का नाम भी कैपिटल, सी कैपिटल है तो फाइल में भी सी कैपिटल। जो क्लास का नाम है एज it is नाम से मेरी फाइल बनेगी। ठीक बात है।
जब मैंने यहाँ पर इसे रन किया, रन करने के लिए मेरे पास यूटिलिटी है जावा। अब मुझे इस क्लास फाइल को रन करना है। जावा फाइल से मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैं क्लास फाइल को रन कर रहा हूं जावा माई क्लास। जिस क्लास को मैंने रन किया इसका मेन मेथड एग्जीक्यूट होगा। जिस क्लास को मैं रन कर रहा हूं इसका मेन मेथड एग्जीक्यूट होगा। मेन मेथड कहां है साहब? ये रहा। इसके अंदर ये क्या डिस्प्ले करेगा? हेलो डिस्प्ले करेगा। So output will be hello. क्या मतलब है क्लास का, पब्लिक स्टैटिक वॉइड का, ये सब बाद की बात है, अपन सब एक एक वर्ड डिटेल में पढ़ेंगे। अभी हमने सिंपल बात की है कि भाई कंपाइल करने के लिए क्या काम में लिया, जावा सी, ठीक है ना सर। कंपाइल करने में क्या बना, एक क्लास फाइल बनी, डॉट क्लास फाइल बनी। रन करने के लिए क्या काम में लिया, जावा, बस इतना ही अभी हमें पता है, ठीक है सर।
मैं तो जावा माई क्लास डॉट जावा भी लिख देता हूँ तो भी रन हो जाता है मेरा तो।
होगा ही नहीं, गंदी बात है, नहीं होगा वैसा, दादागिरी थोड़ी है,
जब ए डॉट जावा करके रन करे तो भी रन नहीं होगा।
नहीं होगा, दादागिरी नहीं चलेगी जावा में बिल्कुल भी, क्योंकि जावा स्ट्रिक्टली टाइप लैंग्वेज है।
अब सर वो विजुअल स्टूडियो में करता हूँ इसलिए बता रहे कैसा
नहीं सर कई बार हो तो जाता है।
हाँ ये हो सकता है, हाँ जी नहीं हो सकता, नहीं हो सकता।
कई बार हो जाता है पर जावा क्लास में तो अपनी
हाँ आप कोई आईडी काम में ले रहे हैं उसकी एक अलग बात है,
सीएमडी में नहीं होता। हाँ वो
वो कंसेप्चुअली, इसीलिए मैंने आपको कहा है उस पर काम में मत लेना, वरना आपको ये बात सही लगेगी। अगर आपको चार ऑप्शन दे दिए, which one is the correct option, आप उसको करेक्ट कर देंगे,
हाँ नहीं सही है।
ठीक है ना भैया, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। ठीक है साहब, आगे चलें, इस पूरे प्रोसेस को समझते हैं, इस पूरे प्रोसेस को समझते हैं। आपने क्या किया साहब, आपने एक जावा की फाइल बनाई थी ए डॉट जावा, आपने जावा की एक फाइल बनाई थी ए डॉट जावा। आपने जब जावा सी लिखा तो क्या हुआ, कंपाइल हुआ, कंपाइल हुआ। कंपाइलेशन का मतलब क्या है, सोर्स कोड को टारगेट कोड में कन्वर्ट करना, यही तो अपन पढ़ते हैं। तो यहां पर हमारे पास एक दूसरी फाइल बन के आई, माई क्लास डॉट क्लास। अब इस डॉट क्लास फाइल के अंदर क्या है, एक स्पेशल कोड जिसे आप कह रहे हैं बाइट कोड, एक स्पेशल कोड जिसे आप कह रहे हैं बाइट कोड। जब सी के प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं तो क्या बनता है सर, कंपाइल लिंक करने के बाद ईएक्सी फाइल, ईएक्सी फाइल के अंदर क्या होता है, मशीन कोड। मशीन कोड को आपको रन करना होता है। मशीन कोड किससे रिलेटेड है, मशीन से रिलेटेड है, इसलिए आपने कहा मशीन कोड। यहां पर हम कह रहे हैं साहब मशीन कोड नहीं मिला, हमें एक अलग कोड मिला है बाइट कोड।
ठीक है, जब हम रन कर रहे हैं, हमने जब इसे रन किया, जावा सी ने किया कंपाइल, हमने जब इसे रन किया, रन करते वक्त क्या आएगा? मशीन कोड में कन्वर्ट करना है आपको। हमने हमेशा कंप्यूटर फंडामेंटल में पढ़ा है, सोर्स कोड को टारगेट कोड में कन्वर्ट करने के लिए कंपाइलर होता है या इंटरप्रेटर होता है, यही ना। यहां पर हमारे पास क्या बीच में आया था? कंपाइलर। रन करते वक्त हमारे पास आता है इंटरप्रेटर। रन करते वक्त हमारे पास आता है इंटरप्रेटर। इंटरप्रेटर क्या करता है? मेरा जो प्रोग्राम है, जो बाइट कोड है, उसे मशीन कोड में कन्वर्ट करता है और एग्जीक्यूट करवा देता है। ध्यान रखिए, मशीन कोड आपको मिलता नहीं है, मशीन कोड हमें मिलता नहीं है, आपको डॉट ई एक्स फ़ाइल मिलेगी नहीं, मिलेगी तो आपको डॉट क्लास फाइल है। कंप्यूटर फंडामेंटल में आप ये भी पढ़ते हैं कि भाई कंपाइलर, इंटरप्रेटर, इंटरप्रेटर की के डिसएडवांटेज, इंटरप्रेटर प्रोग्राम को स्लो कर देता है, इंटरप्रेटर प्रोग्राम को स्लो कर देता है। इसी वजह से यहां पर एक दूसरी चीज ऐड की गई, that is JIT compiler, just in time compiler, JIT compiler. तो रन करते वक्त क्या बीच में आ रहा है? या तो JIT compiler बीच में आ रहा है या इंटरप्रेटर आ रहा है। वो क्या कर रहा है? आपके जो बाइट कोड है उसे मशीन कोड में कन्वर्ट करता जा रहा है और एग्जीक्यूट करता जा रहा है। ठीक है भाइयों बहनों, अगर हम सीधे सीधे बात करें, हमने कहा भाई हमारा हमने जो बनाया वो तो जावा का प्रोग्राम था, कंपाइल करने के लिए कंपाइलर है, उसने हमारे प्रोग्राम को कंपाइल कर दिया। कंपाइल करने के बाद हमें डॉट क्लास फाइल बना के दी। डॉट क्लास फाइल में बाइट कोड होता है, जब रन करते हैं तो बाइट कोड मशीन कोड में कन्वर्ट होता है और एग्जीक्यूट हो जाता है। यही तो है ना, इतनी सी बात है। क्योंकि इंटरप्रेटर हमारे प्रोग्राम को स्लो कर देता है, इसलिए रन करते वक्त एक दूसरा कंसेप्ट बीच में लाया गया JIT compiler.
जीआईटी कंपाइलर क्या करता है? कंपाइलर और इंटरप्रेटर के बीच का काम करता है। ना तो एक साथ कन्वर्ट करता, ना लाइन बाय लाइन करता। ये बंच ऑफ कोड को उठाएगा और यूज में ले लेगा, कन्वर्ट कर देगा। जैसे एक ब्लॉक को उठा लिया। अब आपकी एप्लीकेशन में जीआईटी कंपाइलर काम आएगा या इंटरप्रेटर काम आएगा, ये तय कौन करेगा? जेवीएम करेगा। You can not decide कि भाई मेरे या प्रोग्राम है तो ऐसे करो, इसको तो है ना जीआईटी कंपाइलर से रन करना। You can not. या आप ये कहें कि मेरे programmer को तो इंटरप्रेटर काम में लेना, इंटरप्रेटर काम करना चाहिए। No, you can not. This will be decided by your JVM. You are having both of the options and JVM will decide whether to interpret or to use JIT compiler. थोड़े टाइम के लिए जावा ने एक और कंसेप्ट ऐड किया था, AOT, ahead of time. AOT, ahead of time, लेकिन आजकल इसको रिमूव कर दिया गया है, इसलिए अपन इसकी बात नहीं कर रहे हैं। अहीड ऑफ टाइम बिल्कुल जीआईटी कंपाइलर की तरह ही, भाई जिससे आप काम में ले रहे हो अगले थ्रेड में उसे आप पहले अपना कन्वर्ट करते जाओ, ठीक है। ये प्रोसेस बिल्कुल क्लियर है हमारा। चलें आगे, चलिए आगे। अब बात आ गई जावा के वर्जन्स की। जावा के वर्जन्स, जावा के वर्जन्स की। देखिए पहले जावा का वर्जन बहुत डिस्टेंस पे आता था, काफ़ी टाइम में आता था। ओरेकल ने जब से इसको खरीदा तो ये वर्जन बहुत फ्रीक्वेंटली आने लग गया। अब हर साल में दो वर्जन आते हैं, मार्च और सितंबर। रिलीज जिसे आप कहते हैं feature release, feature release every March and September, every March and September.
तो लेटेस्ट वाला आ गया सर अभी मार्च।
हाँ जी, हाँ जी। तो फीचर रिलीज आता है हर छः महीने में।
फीचर रिलीज बेसिकली क्या है कि पूरी टीम काम कर रही है, भाई हर छह महीने में आज इतना काम हो गया, चलो इसको तो रिलीज कर दो, दैट इज फीचर रिलीज। कोई मेजर फंक्शन उसमें आया ना आए इसकी कोई गारंटी नहीं है, कोई मेजर चेंजेस उसमें हो या ना हो उसकी कोई गारंटी नहीं है। ठीक है, मार्च 2018 में JDK, uh, 10 was released in March 2018। उसके बाद से, उसके बाद से हर छह महीने में नया वर्जन आ रहा है। ठीक है, in every 3 year there is a long term support, long term support, या अगर मोटे तौर पे आप कहें तो आप कहेंगे भाई मेजर वर्जन, मेजर वर्जन, जबकि बहुत सारी चीजें लैंग्वेज के अंदर अलग-अलग आ रही हैं, लैंग्वेज के अंदर जब नई चीजें आ रही हैं। ये सब चीजें कब चालू हुई थी? जेडीके 9 के बाद से। ठीक है, तो जो लॉन्ग टर्म सपोर्ट जो अभी तक आए हैं वो कौन-कौन से हैं? 11, 17, 21। जेडीके 11, जेडीके 17, जेडीके 21, जेडीके 11, 17, 21। लेटेस्ट वर्जन कौन सा है? जेडीके 22, जो कि अभी मार्च 24 में आया है।
जब तक एग्जाम होगा तब तक एक और वर्जन आ जाएगा।
बिल्कुल, जब एग्जाम होगा तब तक एक और वर्जन आ जाएगा। हम कौन सा वर्जन पढ़ें, सबसे टफ सवाल है।
होगा
हाँ जी, हम कौन सा वर्जन पढ़ें, ये एक टफ सवाल है। आपके सिलेबस के अंदर कोई भी वर्जन स्पेसिफाइड नहीं है, और कम से कम ये जितने भी लॉन्ग टर्म सपोर्ट्स हैं इनके अंदर नए फीचर्स को ऐड कर दिया गया है, काफ़ी सारे नए फीचर्स को ऐड किया गया है।
ऐसा सिलेबस दिया नहीं है। जब मैं कल सिलेबस डिस्कस कर रहा था तब भी मैंने आपको ये समझाया था कि जब हमें सिलेबस नहीं दिया जाता है तो हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा बढ़ जाती है। या तो हमें स्पेसिफाइड सिलेबस दे, अगर स्पेसिफाइड नहीं है, केवल लिख दिया सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, केवल लिख दिया जावा, प्रोग्रामिंग विद जावा, अब आपकी टेंशन बढ़ गई। उसको ध्यान में रखते हुए आप आठ या ग्यारह तक का वर्जन तो कम से कम कवर कीजिए। इसके अलावा बाकी के जो वर्जन्स हैं यहां तक, इनका आप मोटे-मोटे फीचर्स का भी आइडिया ले सकते हैं, भाई क्या-क्या फीचर्स हैं, ठीक है, राइट। लेटेस्ट फीचर की मैं आपसे बात क्यों नहीं कर रहा हूं, उसका रीजन है, आपको बुक ही नहीं मिलेगी। अगर आज की तारीख में अगर हम सिंपल कंप्लीट रेफरेंस, शायद आप सबके पास होगी या आपको पता होगा, complete reference is one of the book जो कि, अ, जिसकी लैंग्वेज कंपेटिवली आसान है। अगर आज की तारीख में आप जेडी के अठारह उन्नीस वाली भी देखेंगे बुक, अगर देखेंगे तो शायद चार पाँच हज़ार रुपये की होगी, इकतालीस सौ की है, इकतालीस सौ की है, बहुत सारे होते हैं। तो अपन क्यों बेकार में इन्वेस्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा उसका फ़र्क नहीं पड़ता है। कोई फालतू के दो चार फीचर होंगे तो वो मैं वैसे ही लिखवा दूंगा, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली अपने को नहीं लेना है, अनलेस अनटिल कि उसकी बहुत रिक्वायरमेंट हो। अगर उससे हमारा काम चल रहा हो तो अपन ले लेंगे, इकतालीस सौ के इकतालीस हज़ार की भी ले लेंगे, लेकिन अगर उससे काम, उसका कोई मतलब नहीं है तो फिर हम क्यों वेस्ट करें, ठीक है ना। यहाँ तक ठीक है, ओके। अब आते हैं अपन जावा के कुछ फीचर्स के ऊपर। ये केवल आपको समझाने के लिए हमने इन तमाम चीज़ों की बात की है। जावा के अगर फीचर्स की बात करें, अपन मेन मेन दो तीन फीचर्स केवल बात करेंगे, बाकी तो धीरे धीरे काम करते करते हमारे समझ में आ जाता है। हम कहते हैं भाई Java is comparatively simple and familiar, simple and familiar.
लगे रहो ना, बाकी सब तो देख लेंगे जावा कैसे पार पड़ेगी। हम कह रहे हैं सिंपल है। सी सी प्लस प्लस पढ़ा है, सबसे टफ टॉपिक सी में कौन सा लगा? दिल की, दिल की आवाज़, पॉइंटर। सी प्लस प्लस में मल्टीपल इनहेरिटेंस, वर्चुअल फंक्शंस, पता नहीं क्या क्या फालतू चीज़ें थी। जावा में वो कुछ नहीं है, आसान हो गया। अगर हम टेक्नोलॉजी वाइज बात करें तो हम ये कह रहे हैं कि भाई डेप्थ की अगर बात करें तो जावा की डेप्थ सी प्लस प्लस से कम होती है। मेरे पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से Java is subset of C plus plus, not superset. लेकिन विड्थ बहुत ज़्यादा है, चीज़ें बहुत ज़्यादा है, और उसकी वजह से हमें लगता है कि जावा कंपेरेटिवली कॉम्प्लेक्स है। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं, जितना आप सोच सकते हैं उतनी चीज़ें आप इसमें कर सकते हैं, और धीरे-धीरे हर छः महीने में वर्जन्स नए आते जा रहे हैं। तो it's really tougher to understand, to, to cope up with the new features. Otherwise अगर कंसेप्चुअली हम बात करें तो कंसेप्चुअली तो ये आसान है। सी सी प्लस प्लस का सिंटैक्स एज इट इज काम करता है, फैमिलियर है। ठीक है, सी सी प्लस प्लस में जो आप काम करते हैं वो एज इट इज यहाँ कर सकते हैं, with some differences, definitely language differences के साथ में। ओके, देन नेक्स्ट जो आपका सबसे इंपॉर्टेंट फीचर जो बताया जाता है that is platform independence. Platform independence, platform से मतलब है operating system and hardware. Platform से मतलब है ऑपरेटिंग सिस्टम एंड हार्डवेयर। अपन तो काउंटर केस लेके बात करते हैं, है ना। सबसे पहले बात करते हैं सी की। मान के चलें सी के अंदर आपने एक दो नंबर ऐड करने का प्रोग्राम लिखा, हेलो डॉट सी। आपने जब इसे कंपाइल किया, लिंक किया, मान के चलें आप विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम कर रहे हैं, से विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम पर आपने इसे कंपाइल किया, लिंक किया, फाइनली आपका क्या प्रोडक्ट बन के आता है, हेलो डॉट ई एक्स ई, है ना। इस ई एक्स ई फाइल को उठाकर मैं लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर ले गया, क्या ये एक्स ई फाइल काम करेगी? नहीं करेगी। This will not work.
ठीक है, क्यों वर्क नहीं करेगी? क्योंकि यहाँ पर जो स्ट्रक्चर है वो क्या है, आपके पास हार्डवेयर है, हार्डवेयर के ऊपर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है और ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर हमारी हेलो डॉट ई एक्स ई फाइल है जिसके अंदर मशीन कोड है। मशीन कोड मतलब जो मशीन से बात कर सकता है, जिसको मशीन समझ सकती है, जो मशीन को समझ सकता है। मेरे प्रोग्राम को रन करने के लिए क्या-क्या चीजें चाहिए वो कौन डिसाइड करेगा? Machine code. और वो किससे बात करेगा? ऑपरेटिंग सिस्टम से। अब ये बना कहां पर है? विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर। तो विंडोज को पता था विंडोज से कैसे इंटरेक्ट करना है, इसलिए विंडोज ने अपना सामान तो ईएक्सी में डाल दिया, किसी और ओएस का तो उसको भी नहीं पता ना, तो इंटरेक्ट नहीं कर पाएगा। ठीक बात। दूसरी बात, अब अगर बात करें जावा की, हमने कहा जी आपने एक जावा फाइल बनाई इसे हेलो डॉट जावा, मान के चले जी हमने इसे जब कंपाइल किया, कंपाइल करने पर क्या बना है साहब? Hello dot class file. Class file के अंदर क्या होता है सर? मशीन कोड होता नहीं है। मान के चले विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर काम कर रहे हैं, इस डॉट क्लास फाइल को उठाकर मैं ले गया लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर, क्या ये यहां पर काम करेगा? हाँ जी करेगा, क्योंकि यहां जो स्ट्रक्चर है वो क्या है, हमारे पास लोएस्ट लेवल पर हार्डवेयर है, हार्डवेयर के ऊपर भैया मेरे पास ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर मेरी जावा प्रोग्राम है, से हेलो डॉट क्लास है, लेकिन हेलो डॉट क्लास और ऑपरेटिंग सिस्टम के बीच में एक लेयर है जिसे मैं कह रहा हूं जेवीएम, जावा वर्चुअल मशीन। ठीक है, तो मेरे प्रोग्राम को रन करने के लिए क्या चाहिए? हमें ऑपरेटिंग सिस्टम से बात नहीं करनी, हम किससे बात करेंगे? जेवीएम से। और जेवीएम को तो हम जानते हैं, जेवीएम तो भाई है अपना, हम जेवीएम से बात करेंगे, हमें कितनी मेमोरी चाहिए, कौन सा प्रोसेसर चाहिए, वगैरह वगैरह। जेवीएम किससे लेके देगा? ऑपरेटिंग सिस्टम से लेकर देगा। ठीक है, that's why this class can be used on any other operating system because we don't have to interact with the operating system directly. Okay, यहां पर हमें किससे इंटरेक्ट करना पड़ रहा था? Operating system. Those who will interact with operating system directly will be platform dependent. अब यहां पर एक क्वेश्चन मेरा, can we say Java is platform independent language?
Java is not platform independent language. Java programs are platform independent. Java applications are platform independent because the JVM is interacting with the operating system directly. This is platform dependent. For Windows, you need some other JVM. For Linux, you need some other JVM. For Macmotif, you need some other JVM. But the same Java program you can run on all operating systems, all machines, all platforms. Generally हमारे बोलने में यही आता है जावा प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, लेकिन अगर हम इसको समझें तो Java is not platform independent, Java is platform dependent. Yes, Java applications are platform independent, Java programs are platform independent, Java itself is platform dependent.
तो ये कैसे ट्रू हुआ?
हाँ जी, कौन सा
ये वाला कैसे ट्रू हुआ जो हेलो डॉट जावा विंडोज में कंपाइल कर रहे हैं?
भैया? हम तो ऑपरेटिंग सिस्टम से बात नहीं कर रहे ना।
पर मतलब जेवीएम विंडोज का भी आता है, लिनक्स का भी आता है, तो इसको पता कहाँ से चलेगा?
हाँ जी, मेरा प्रोग्राम तो सेम है ना,
बाइट कोड
प्रोग्राम मैंने तो केवल बाइट कोड में कन्वर्ट किया है। Now my byte code has to interact with JVM only.
नहीं, मतलब इस ऑपरेटिंग सिस्टम को कैसे पता चल रहा है कि भाई ये लिनक्स का जेवीएम है, विंडोज का जेवीएम है?
वो तो आप डाउनलोड करेंगे ना। एक मिनट, वापस से, वापस से आपको अपने पीसी पर विंडोज इंस्टॉल, जा, जावा इंस्टॉल करनी है।
मान लो मैंने मैंने
आपके पीसी पर सपोज 32 बिट विंडोज है, तो आप डाउनलोड क्या करेंगे?
हम्म,
32 बिट जेडीके फॉर विंडोज, यही ना।
यही है।
64 बिट विंडोज चाहिए तो 64 बिट विंडोज, मतलब जावा जो है वो तो प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट हो गया ना।
सिक्सटी फोर हाँ। अच्छा ठीक।
हर प्लेटफॉर्म के लिए आप अलग-अलग डाउनलोड कर रहे हैं ना, उसमें आपका जब जेडीके की बात कर रहे हैं तो कम-, आपका सब कुछ आ गया, जेआरई भी आ गया, जेआरई भी प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट है, जेडीके भी प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट है, जेवीएम भी प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट है,
ठीक है।
ठीक है ना।
हम्म हम्म।
लेकिन आपका जो प्रोग्राम है वो प्रोग्राम प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है। JVM is platform dependent, Java is platform dependent, but Java application is platform independent. This is a question of debate. बहुत डिबेट होती है इन चीजों पर, क्योंकि जावा एप्लीकेशन हर प्लेटफॉर्म के लिए डिफरेंट है।
हाँ।
जावा, सॉरी, जावा इटसेल्फ हर प्लेटफॉर्म के लिए डिफरेंट है। आप जावा डाउनलोड करेंगे तो पूछिएगा भैया कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है, कितने बिट मशीन है। लेकिन जब आप जावा का प्रोग्राम रन करेंगे तो जावा के प्रोग्राम में आपको बताना नहीं है कि मुझे लाइनक्स पे रन करना है या विंडोज पे रन करना है या कहां पर रन करना है। JVM should be there. Your JVM will execute your dot class file, dot, uh, your byte code.
समझ गया समझ गया।
ठीक है भाइयों बहनों, ठीक है भैया जी, एक और एग्जांपल से इसको समझ लें। आपने कहा जी ये विंडोज का प्रोग्राम बनाया, विंडोज के अंदर एक प्रोग्राम बनाया आपने, तो एक सिंपल कैलकुलेटर बना दिया, ठीक है। आपने कैलकुलेटर बनाकर विंडोज पे बनाया था, सपोज किसी भी सी में बना दिया। अब आपको किसी वेबसाइट के ऊपर आपने अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर दिया माई कैलकुलेटर, ठीक है। कल को कोई लाइनक्स वाला बंदा अगर उसको डाउनलोड करेगा तो क्या रन कर पाएगा? क्या नहीं कर पाएगा। आपको क्या करना पड़ेगा, हर किसी के लिए अपलोड करना पड़ेगा। लाइनक्स वाले से डाउनलोड कर लो, विंडोज वाले से कर लो, विंडोज 64 वाले से करो, यही करना पड़ेगा ना। कल को कोई चेंजेज आ गया, कोई अपडेशन हो गया, आप अपने कैलकुलेटर में चेंज करेंगे, उसके बाद हर जगह पर उसको वापस से कंपाइल करके फिर सारे वर्जन्स को अपलोड करेंगे, यही होगा ना। दूसरी बात, अगर यही प्रोग्राम आप जावा में बना रहे हैं, प्रोग्राम बनाया, किसी पे भी कंपाइल किया, केवल डॉट क्लास फाइल को अपलोड कर दिया, सबको कह दिया भैया डाउनलोड कर लेना, बस जेवीएम होना चाहिए। अब विंडोज वाले के पास विंडोज का जेवीएम ही होगा, लाइनक्स वाले के पास लाइनक्स का जेवीएम होगा, है ना, तभी वो रन हो पाएगा। JVM itself is platform dependent. Shalini ji, Ravi ji, Ravi Kumar ji, JVM itself is platform dependent, but Java application, Java programs are platform independent. मुझे लगता है कि यहां तक आपको कोई गड़बड़ नहीं है, दिक्कत नहीं है। जरा सोचिए, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी जापान गए। अब हमारे प्रधानमंत्री को जापान जापानीज नहीं आती, जापानीज प्राइम मिनिस्टर जो भी इनके इक्विवेलेंट होंगे, प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट, उनको हिंदी नहीं आती। दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे देख के हंसते रहेंगे?
हाथ मिलाता रहेगा सर।
नहीं, वो बिहेव दोनों ऐसे करेंगे कि हम एक दूसरे को समझ रहे हैं, ये पता नहीं प्रोटोकॉल होता है शायद। तो हमें क्या चाहिए, बीच में एक इंटरप्रेटर चाहिए, एक बंदा होता है जो कि उनकी एक दूसरे की बात को बोलता रहता है, ट्रांसलेटर, वो बल्कि पागल हो जाता है उन दोनों की फालतू बातें सुन सुन के। तो वो जो पागल हो जाता है वो कौन है? जेवीएम है, मिडिल मैन।
मिडल मैन।
लेकिन कल को सपोज हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर गए चाइना, तो क्या सेम बंदा, सेम इंटर, सेम मीडिएटर क्या हेल्प कर सकता है क्या?
नहीं कर सकता।
वहां तो चाइनीज वाला ही चाहिए, जिसको चाइनीज आती हो, हिंदी आती हो। फिर वो चले गए सपोज फ्रांस, तो फ्रांस वाला बंदा चाहिए। फिर वो चले गए जर्मनी, तो जर्मनी वाला बंदा चाहिए। तो JVM will be platform dependent.
ठीक है ना? Java applications are platform independent. Okay, कोई घपला यहाँ पर?
नहीं।
हंड्रेड परसेंट समझेबल बात। चलिए, तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर है जिसका कि और किसी लैंग्वेज के अंदर अभी तक हमें बहुत अच्छा सॉल्यूशन नहीं मिला। डॉट नेट ने कई बार कोशिश की, लेकिन एज ऑन डेट बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंस का सपोर्ट हमें डॉट नेट नहीं दे रहा है। ठीक है, डॉट नेट ने कई प्रोजेक्ट्स बीच में स्टार्ट किए थे आईबीएम के साथ मिलकर, लेकिन वो जितनी मेरी जानकारी है वो अभी तक सक्सेसफुल नहीं है। ठीक है सर, इसको आज यहीं तक रखें, राइट।
वो कल की क्लास का बता देना।
कुछ भी लगा।
वो।
ये।